नमस्कार दोस्तों, फिर से हाजिर है आपका अपना दोस्त आपके YouTube channel पर। दोस्तों, हर दिन की तरह हमने आप लोगों के लिए एक बेहतरीन स्टॉक का चुनाव किया हुआ है। हालांकि टेक्निकल आपको यहाँ पे कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। रिसेंट में ही कंपनी लिस्ट हुई, मैं बात कर रहा हूँ 28 अगस्त को। 28 अगस्त को कंपनी ने IPO के माध्यम से 214.5 करोड़ रुपए जुटाए, जिसका उपयोग कंपनी कार्यालय परिसर का अधिग्रहण, पूंजीगत व्यय का वित्त पोषण तथा सामान्य कारपोरेट उद्देश्य के लिए करेगी। 28 अगस्त को कंपनी लिस्ट होती है। 287 रुपये 20 पैसे का लो लगता है और अगर मैं हाई की बात करूं 302 रुपये 40 पैसे का हाई लगता है। उसके सेकंड डे आप देखेंगे तो अपर सर्किट, उसके बाद से 2 सितंबर की मैं बात करूं 348 रुपये 80 पैसे का हाई लगा। उसके बीच में आप देखेंगे तो stock market के अंदर काफ़ी उठापटक देखने को मिल रही है। आप देखेंगे तो निरंतर स्टॉक्स में अप्स एंड डाउन देखने को मिल रहे हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे स्टॉक कंसोलिडेशन फेज में है, किस लेवल पे बाइंग बन रही है, कौन सी कंपनी है, इन सब सारी चीज़ों को जानें उसके पहले डिस्क्रिप्शन में शैम्पू और आईफल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप अकाउंट खोल सकते हैं। टेलीग्राम व्हाट्सएप के भी लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से जाकर के आप फ्री आपका ज्वाइन कर सकते हैं सारी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। दोस्तों, आप सभी को विदित है, हर दिन हम आप लोगों के लिए नए नए बेहतरीन ब्रेकआउट स्टॉक का चुनाव करते हैं। शॉर्ट वीडियोस, लॉन्ग वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आया करते हैं, जो कि आने वाले दिनों में एक बेहतरीन तेजी देते हुए दिखाई देते हैं। दोस्तों, उसी क्रम में सबसे पहले तो हम आपको कंपनी का नाम बताएं। आज हम डिस्कस करेंगे orient technologies लिमिटेड के बारे में। दोस्तों, कंपनी काफ़ी पुरानी है, लिस्टिंग जस्ट अभी हुई है, बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है। दोस्तों, क्या स्टॉक के अंदर क्या देखना चाहिए, यही सब तो देखना होता है। अगर फंडामेंटल अच्छे हैं, कंपनी का ग्रोथ अच्छा हो रहा है, कंपनी के सेल्स अच्छे हो रहे हैं, कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट निरंतर बढ़ रहा है, तो सीधी सी बात है चार्ट ऑटोमेटिक ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ ही जाएगा। तो दोस्तों, जो कुछ मैंने अभी तक यहाँ पे देखा तो काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस के सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करूँ तो निरंतर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जंप है। अगर मैं मार्च 2022 के सेल्स की बात करूं जो 467 करोड़ के हुआ करते थे, 2023 में बढ़कर के 535 करोड़ के हुए, 2024 में देखेंगे तो 603 करोड़ का जंप आता हुआ दिखाई दिया। अगर हम वहीं पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2022 में जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट सिर्फ 46 करोड़ का हुआ करता था, 2023 में बढ़कर के 49 करोड़ का हुआ, 2024 में देखेंगे तो 57 करोड़ का यहाँ पे जंप आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, काफ़ी बेहतरीन है, किसी भी तरह से पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। जिन्होंने भी IPO में पैसा लगाए हैं वो बिंदास होल्ड करके चल सकते हैं। जो नई फ्रेश एंट्री के बारे में, बाइंग करने के बारे में सोच रहे हैं तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, तब आपको वो सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले कंपनी के बारे में सूक्ष्म जानकारियाँ प्राप्त कर लेते हैं। दोस्तों, 1997 में कंपनी की स्थापना हुई थी। Orient technology limited Mumbai, Maharashtra में स्थित एक तेजी से विस्तार करने वाली IT समाधान प्रदाता कंपनी है, जो अपने व्यवसाय क्षेत्रों में विशिष्ट उत्पादों और समाधानों को बनाने में गहरी विशेषज्ञता रखती है। दोस्तों, अगर हम इनके बिजनेस वर्टिकल की बात करें तो कंपनी तीन वर्टिकल के तहत कार्य करती है। पहला IT infrastructure, दूसरा IT सक्षम सेवाएं, तीसरा क्लाउड और डेटा प्रबंधन सेवाएं। दोस्तों, अगर हम नए उद्यम की बात करें तो ओरिएंट टेक्नोलॉजी लिमिटेड ने हाल ही में डिवाइस एज ए सर्विस में कदम रखा। इस मॉडल के तहत company desktop, laptop, tablet, printer, scanner, smartphone और सर्वर प्रदान करने का कार्य करती है। दोस्तों, अगर हम इनके ग्राहकों की बात करें तो blue chip corporate investment centre, Trade Bulls securities, Vasai Janata Sahakari bank, Vasai Vikas Sahakari bank, Integreon Magnet solution, Coal India, Mazagon Dock, CPR जैसे बड़े नाम यहाँ पे देखने को मिलते हैं। दोस्तों, अगर हम भौगोलिक उपस्थिति की बात करें तो कंपनी अपना अधिकांश राजस्व भारत से कमाती है, जिसमें बहुराष्ट्रीय निगमों से प्राप्त राजस्व भी शामिल है। इसका मुख्यालय और कारपोरेट कार्यालय मुंबई में देखने को मिलता है। इसके अतिरिक्त नवी मुंबई, पुणे, अहमदाबाद, नई दिल्ली, बेंगलुरु और चेन्नई में भी इसके कार्यालय दिखाई देते हैं। सिंगापुर में भी इसकी एक शाखा देखने को मिलती है। दोस्तों, अब बारी आती है इसके टेक्निकल पैरामीटर्स को जानने की। तो सबसे पहले सपोर्ट और रेसिस्टेंस को जान लेते हैं। अगर मैं फर्स्ट रेसिस्टेंस की बात करूं 309.68 का है। सेकंड रेसिस्टेंस की बात करें 315.72 का है। थर्ड रेसिस्टेंस की बात करें 322.43 का देखने को मिल रहा है। सपोर्ट के ऊपर डालेंगे। अगर मैं फर्स्ट सपोर्ट की बात करूं 296.93 का है। सेकंड सपोर्ट की बात करें 290.22 का है। थर्ड सपोर्ट की बात करें 284.18 का देखने को मिल रहा है। दोस्तों, सिंपल मूविंग एवरेज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ भी है नहीं। कंपनी के 10 डेज के सिंपल मूविंग एवरेज देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पे बेरिश देखने को मिल रहे हैं। एक नज़र कंपनी के फंडामेंटल के ऊपर डालें तो सबसे पहले मार्केट कैपिटलाइजेशन जानते हैं। 1266 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पी रेशियो 29.00 का है। डिविडेंड यील्ड नहीं है। बुक वैल्यू की बात करें 70.92 का है। फेस वैल्यू 10 का है। प्राइस बुक रेशियो की बात करें 4.29 का है। ROC की बात करें 32.04% का है। ROE की बात करें 23.64% का देखने को मिल रहा है। अब एक नज़र कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर डालेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे 73.21% की होल्डिंग प्रमोटर की है। DII की बात करें 6.03% की होल्डिंग है। FII की बात करें 6.49% की होल्डिंग है। काफ़ी अच्छी दिलचस्पी यहाँ पे FIDII की देखने को मिल रही है। पब्लिक इन्वेस्टर के पास 14.27% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। तो चलिए अब हम आपको चार्ट के ऊपर लेके चलते हैं, लेवल्स को ध्यान से सुनिएगा।
तो आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, मेरी वेबसाइट भी है www.bigmoneyreward.com, आप जाके विजिट कर सकते हैं, सारी जानकारियाँ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे कंपनी लिस्ट हुई, उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे अपर सर्किट, फाइनली यहाँ पे 348 रुपये 80 पैसे का हाई लगा। फिर से स्टॉक के अंदर एक ज़बरदस्त गिरावट, यहाँ पे वापस से स्टॉक 20% चला। उसके बाद से यहाँ पे देखेंगे तो एक कंसोलिडेशन फेज है। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, जब ये स्टॉक वापस से 325 के ऊपर निकले तभी इसके अंदर फ्रेश बाइंग के बारे में सोचिए। जिनको आईपीओ लगा है वो बिंदास यहाँ पे इसको होल्ड कर सकते हैं और फ्रेश बाइंग 325 के ऊपर है, जो आपको टारगेट देखने को मिलेंगे 375, 400, 450 तक के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन जब ये 325 के ऊपर सस्टेन करेगा तब, और स्टॉप लॉस आपको तभी रखना है 300 रुपये का। बाय अब 325, स्टॉप लॉस 300 का। दोस्तों मेरा डिस्क्लेमर है, मैं किसी भी स्टॉक के अंदर बाय या सेल करने का कोई रिकमेंडेशन प्रोवाइड नहीं करता हूं। किसी भी स्टॉक के अंदर निवेश करने के पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर ले लें। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आती होगी। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि फ्यूचर में ऐसी बहुत सारी वीडियोज हैं जो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगी। दोस्तों अपना और अपने पोर्टफोलियो का रखिएगा ख्याल। कल मिलेंगे एक नए बेहतरीन ब्रेकआउट स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।